नमस्कार, मैं हूं गरिमा भारती और Live Cities पर लगातार हम आपको बोचहां उपचुनाव के नतीजों को लेकर अपडेट कर रहे हैं। एक एक राउंड की काउंटिंग होती जा रही है और स्थिति स्पष्ट है और सत्रहवें राउंड की भी काउंटिंग समाप्त हो गई है, लेकिन इसमें यह पता चल रहा है कि RJD का नया समीकरण यानी कि भूमाय, भूमिहार, मुसलमान और यादव, इसका जादू अब दिखने लगा है। बोचहां में भूमिहारों ने भी RJD को जमकर Vote किया है, इसी का असर अब दिखाई दे रहा है। अगले राउंड की जब काउंटिंग हो गई यानी कि सत्रहवें राउंड की काउंटिंग समाप्त हुई तो इसका असर अब देखने को मिल रहा है। RJD के अमर पासवान तो आगे चल ही रहे हैं, लेकिन मतों का जो अंतर है बीजेपी और RJD के बीच में वो कई चीजों को साफ कर रहा है। ये बता रहा है कि तेजस्वी यादव का नया समीकरण, भूमाय समीकरण अब काम करने लगा है, अपना जादू दिखाने लगा है। आपको बता दें कि सत्रहवें राउंड की काउंटिंग के बाद RJD के अमर पासवान तेईस हजार सात सौ तिरानवे मतों के अंतर के साथ काफी आगे चल रहे हैं। नंबर वन पर तो वो चल ही रहे थे, लेकिन मतों का जो अंतर है वो बढ़ता जा रहा है। बीजेपी पीछे होती जा रही है, वीआईपी तीसरे स्थान पर डटी हुई है, लेकिन इधर से वीआईपी ने भी कड़ी टक्कर दे रखी है और आगे से RJD ने भी कड़ी टक्कर बीजेपी को देकर रखी है। आपको बता दें कि पहले नंबर पर राजद के अमर पासवान चल रहे हैं। सत्रहवें राउंड की काउंटिंग जब समाप्त हुई तो अमर पासवान यानी कि RJD के खाते में छप्पन हजार दो सौ इक्यानवे मत आए। छप्पन हजार दो सौ इक्यानवे मतों के साथ सबसे आगे मुसाफिर पासवान के बेटे अमर पासवान चल रहे हैं, अपनी पिता की सीट के लिए लड़ रहे हैं अमर पासवान और लग रहा है कि वो अपने मकसद में कामयाब हो रहे हैं, उसकी ओर आगे बढ़ रहे हैं। दूसरे नंबर पर बात करें तो बीजेपी की प्रत्याशी बेबी कुमारी दूसरे नंबर पर चल रही है। बत्तीस हजार चार सौ अंठानवे Vote बेबी कुमारी को अब तक आए हैं, लेकिन बीजेपी और RJD के बीच में वोटों का जो अंतर है, जो फासला है, वो बहुत बड़ा है। इसे कवर कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल अब दिखाई दे रहा है। बात करें वीआईपी की, विकासशील इंसान पार्टी की, तो गीता देवी, डॉक्टर गीता देवी इसके टिकट पर चुनाव लड़ रही थी और अठारह हजार छह सौ पैंसठ Vote सत्रहवें राउंड की काउंटिंग के बाद आए हैं। गीता देवी को बोचहां का उपचुनाव जो है वो कई चीजें तय करता हुआ दिखाई दे रहा है। बिहार में जब एमएलसी का चुनाव हुआ, स्थानीय प्राधिकार का चुनाव हुआ, तो आपने देखा कि RJD के खेमे में किस तरह से तब्दीली हुई। तेजस्वी यादव का नया फॉर्मूला काम कर गया, भूमिहार कई सारे जीत कर आए और अब इसका असर बोचहां में भी दिखाई दे रहा है। तेजस्वी यादव का नया फॉर्मूला, नया समीकरण, भूमाय समीकरण जिसे हम आजकल कह रहे हैं, वो काम करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि मतों का जो अंतर है वो ये सारी चीजें स्पष्ट कर रहा है। हमने आपको कई दफे बताया कि बोचहां में किस तरह का जातीय समीकरण है। मल्लाह कहते हैं कि वो सबसे अधिक है तो भूमिहार कहते हैं कि वो सबसे अधिक है, लेकिन जब वोटों की गिनती हो रही है, राउंड द राउंड हम बातें कर रहे हैं, तो अमर पासवान आगे चलते ही जा रहे थे। पहले जो RJD के कोर वोटर्स थे वो तो उनके साथ है ही, लेकिन नए वोटर्स भी जुड़ते जा रहे हैं। जैसा कि Tejashwi Yadav A to Z की बात करते हैं, अब धीरे धीरे RJD उस ओर अग्रसर होती हुई दिखाई दे रही है। फिलहाल हम इंतजार कर रहे हैं फाइनल राउंड की काउंटिंग की, कौन जीतेगा वो हम आपको जल्द ही बताने जा रहे हैं। Live Cities के साथ आप बने रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, साथ ही साथ हमें Twitter पर ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।